आज हम बनाएंगे बहुत ही शानधार सा ड्रिंक जिसका नाम है मुईतो और ये हम बनाएंगे दो तरीके से एक सोडे से और एक स्प्राइट से तो चलिए शुरू करते हैं मैंने यहां दो ग्लास लिये हैं और ये तीन नीबू मैंने काट लिये हैं छोटे-छोटे पीस में अब हम इने दोनों ग्लासों में डाल लेंगे आधे एक ग्लास में और आधे एक ग्लास में डाल लेंगे और ये पुदीने की पत्ते ये पुदीने की पत्ते हमने डाल दिये हैं अब हम इसे या तो इस टाइप के बेलंसे या आपके पास अगर ऐसी मूसल हो तो इससे क्रश कर लेंगे मैं इसे गेलंसे क्रश करूंगी इसका सारा जूस नीबू का सारा जूस और पुदीने का सारा जूस सब एक साब क्रश हो जाए हमें इसे ज्यादा कूटना नहीं है बस हलके हलके मसलना है ताकि सारा नीबू का टेस्ट और पुदीने का टेस्ट सब एक साथ मिल जाए ये देखिए सब इसमें इसका सारा जूस निकल रहा है अब हम इसमें दो चम्मत चीनी डालेंगे और इसे भी इसको भी ऐसे ही क्रश करना है यह हमारा तयार हो गया है अब हम इसमें आगे का प्रोसेस करेंगे अब हम इसे एक साइड रग देंगे और अपना दूसरा ग्लास भी ऐसे ही तयार कर लेंगे बिल्कुछ सेम प्रोसेस से यह हमारी गलास इसे तैयार हो गए हैं अब हम इसमें आइस डालेंगे आइस हमें बहुत धेर सारी डालना है तब ही यह चिल्ड बहुत ज्यादा अच्छा लगता है अब मैं एक ग्लास में यह सोडा डालूंगी और एक ग्लास में इस्ट्राइट डालूंगी यह दोनों ही टेस्ट बहुत ज्यादा अच्छे लगते हैं अब हम इसे थोड़ा सा शेक कर लेते हैं ताकि हमारा नीबू का पुदीने का टेस्ट आ जाए पुदीना पेट के लिए बहुत ज्यादा अच्छा होता है इसकी तासी ठंडी होती है नीबू में वाइटमिन C भरपूर होता है इसलिए ये हमारे लिए बहुत ही जादा फायदे मन भी होता है और बहुत ज्यादा टेस्टी भी होता है तो लीजी तयार है ये हमारा दो तरीके से बना हुआ मोई तो ड्रिंक अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें